हेलो एवरीवन वेलकम बेक्टी टेट अफ नॉलेज इस्ट्रेंट्स एक लैटेस्ट आपड़ेट आपको इस वीडियो के अदर प्रोवाइड कराने वाला हूँ जो कि आपके कौर्टरली एक्जाम इस तिर्मासिक परीच्छा से संबंद दिते तो फाइनली बोड की तरफ स परीच्छा में पार्ड क्रम से कम किये बाग में से प्रिश्न पत्र नहीं पूछे जाएंगे अब प्रिश्न पत्र धाई गंटे का होगा तो इससे पहले में आपको रिडियोच के बारे में बताया ताए कि टॉपिक्स को कम कर दिये गया है वो आपके एक्जाम में नहीं पर पहले हम बात कर लेते हैं नवी और ग्यारवी कक्चा के बारे में तो यहां पर आप देख सकते हैं 9th और 10th के लास का ताइम टेबल रहेगा वह सेम रहेगा ठीक है नवी से लेकर बारवी तक टाइम टेबल जा रही किया गया है तो कक्षा नवी से लेकर बारवी तक के चातरों के लिए ये न्यूस बहुत ही ज़ादा important है तो सब पहले जान लेते हम 9th और 10th के बारे में इसकी आप अच्छे तरीकी से तयारी कर लिजेगा क्योंकि आपको जो फस्ट पेपर होने वाला है वो आपका English का ही होने वाला है तो 2921 शुक्रवार को आपकी अंग्रीजी का पेपर होगा Class 9th और 10th इसके बाद students हम आजाते हैं next paper के बारे में तो आपका जो second paper होगा 25 तारिक को इसमें कोई गेप नहीं है जो कि next day शनिवार को होगा जो कि हिंदी कर रहेगा बलब language का paper रहेगा तो पहला आपका अंग्रीजी का दूसरा paper 2921 को शनिवार के दिन हिंदी कर रहेगा इसके बाद students आपका जो next paper होगा 27 तारिक को जो कि Monday के दिन होगा आपका math, music, painting math है तो आपका गडित का होगा, music से है तो आपका music जा फर painting ये paper आपके 27 तारिक में होगे ठीक है students और 25 बाद 26 Sunday है तो Sunday का तो आपका अवकाश रहेगा इसके बाद हम आजाते हैं 28 तारिक में 28 तारिक में आपके जो paper रहेंगे मंगलवार का दिन रहेगा ये जो paper है आपके vocational, national skills, qualification, framework for vocational education, IT, ITS, private security, beauty and wellness, electrical technology, इतने तरह के agriculture तो इतने तरह के जो paper हैं अगर आपने ये course किया है और अगर आप ये paper देना चाहेंगे तो मतलब आपकी परिक्चा होगी वह 28 तारिक को होगी अगर आपने इन subject को चूज किया हुआ हुआ है तो 3921 को students आपका science का paper होगा इतने इस विज्ञान का इसके बाद आपका 3921 गुरुवार को संस्कृत, उर्दू, मराथी, गुजराथी, पंजाबी, सिंधी इन विश्यों के आपकी परिक्चा 3921 को मंगलवार के दिन होगी इसके बाद आज students आपका जो last paper होगा, एक 1021 को होगा, एक October 2020, शुकरवार की दिन Friday को होगा, जो किस सामाजी विज्ञान का होगा, मतलब आपकी social science का होगा, किस का होगा, social science का आपका जो paper होगा, वो होने वाला है आपका, एक 1021 को, okay students तो ये paper की पूरी list है, यहाँ पर मैं आपको बता दी है, class 9th और class 10th की, अब जल्दी से इसका screenshot ले सकते हैं, आगे मैं आपको बताओंगा, आपके pattern के बारे में के परीचे का pattern क्या रहेगा, किस तरीके से आपको numbers दिये जाएंगे, इसके उपर एक separate video बना कर मैं आपको बताओंगा, और reduce syllabus के बारे में, already मैं timing के बारे में आपको बता दू, तो आपको timing रहेगी, वो शाड़े 10 से लेकर एक बज़े तक होगा, मतलब कि आपको पेपर है, वो धाई गंटे का है, तो सुबा साड़े 10 से लेकर दो फेर में एक बज़े तक आपकी परिक्षा आज़ित की जाएगी, ठीके स्ट्रेंट 24 स से लेकर चार बज़े होगी, मतलब कि 9 और 10 और 11 12 दोनों के सेम डे चलेंगे पेपर, पस timing का फर्क रहेगा, जो 9 तैंथ है, उनका morning में होगा, और 11 12 है, आपका जो timing रहेगी, वो आपका देर बज़े से स्टार्ट होकर चार बज़े तक आपकी परिच्छा का समय रहेगा, ठीक है, चले, अब बात करते है, 11 12 के, कब कब आपके कौन को से पेपर होंगे, तो मैं आपको बता दू, पहला पेपर जो होगा, आपका चुवीस नो जार इकीस को, शुगरवाल को फ्राइडे को होगा, वो होगा, आपका भोतिक शास्त, मतलब के फिजिक्स का, व्यवसा पेपर से आपने कौन सा स्ट्रीम चूज किया हुआ है, तो आपका कौन सा सब्चीट का पेपर होगा, ये आप खुद चूज कर लीजेगा, खुद देख लीजेगा, ठीक है, ये किलियर है, बात करते हैं, 25 तारीक में बारे में, इसके बाद नेस्ट आपका जो पेपर पेपर हैं, ये पेपर आपके 25 नोज़ वदर 21 को अजवित किये जाएंगे, इसके बाद स्टूइट्स हम आजाते हैं, 27 तारीक में, 27 नोज़ वदर 21 को आपकी परिक्चा होगी, वो स्वमवर्क होगी, उसमें आपका जो होगा, रसाइन शाथ, क्यमिस्ट्री का, लेका श चलिए, अब बात करते हैं, 28 तारीक में, 28 दिन मंगलवार कर रहेगा, राजनीती शाहित का होगा, एनिमल, हस्बेंडी, मिल्क टेट पॉलिटी फॉर्म्स, और फिशरी, विज्ञान के तत्व भारती कला का इत्यास, ये पेपर आपके होने वाले हैं, 28 नोज़ दौदर 21 म कामन रहती है, तो हिंदी का आपका गुरुवार को 30 तारीक का होगा, और एकद दौध 21 को आपकी लेंग्विज का अंग्री जिकात, तो आपका, लेंग्विज का पर इंग्लिश का है, वो लास्ट में ले गए हैं, लेकर आपकी जो लेंग्विज इस बार चेंज होई है, मतलब क्लास 12 के बारे में बात कर रहा हूं कि इस बार आपकी जो पर इंग्लिश है वह आपकी सीवी ऐसी वाली चल रही है तो इसके लिए आप अच्छे तरीके से त्यारी कर लिए चारदस 21 को आपकी संस्कृत उर्दू मराथी कुछ लोग संस्कृत लेते हैं उर्दू लेत है तो यहां से देख लिएगा ठीक है फड़ा फड़ा इसकी चौट ले लिए ओकी स्ट्रेंट्स यह आपका टाइम टेबल जारी हो चुका है बोड की तरफ से फाइनली टाइम टेबल जारी कर दिया है ज्यादा कुछ टाइम नहीं बचा हुआ है नो दस दिन बचे हुए तो आप तैयारी शुरू कर देजिए तर्मासिक परिच्छा से सम्मधित जानकारी जो भी लेटेस्ट अपडेट आता है मैं आपको प्रोवाइड कराता रहूंगा इससे पहले भी वीडियो बनाकर आपको बता चुका हूँ तो आपको स्टड़ी स्टार्ड कर देना चाहि वाइड करंगा वह हर्म ऑप्र टुब्सिंट कर देए तो देखते रहें जाद़ आपको दोस्तों को शेयर कर देदेगा है कर दीगा झाल झाल